Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की video में हम जानेंगे कि लेबर पेन लाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। दोस्तों, प्रेगनेंसी किसी भी महिला के लिए एक वरदान जैसा होता है, लेकिन फ्रेंड्स कभी-कभी आजकल के इस दौर में महिलाओं को परेशानी का कारण भी ये बन सकती है। प्रेगनेंसी में उन्हें बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलती हैं। खास तौर पर जो महिलाएं पहली बार मां बनने जा रही हैं उनके लिए लेबर पेन इस चीज़ की ओर इशारा करती है कि अब उनका डिलीवरी का वक्त नज़दीक आ गया है। लेकिन तब कोई प्रेग्नेंट महिला क्या करे जब उसका लेबर पेन ही ना आए। दोस्तों, डॉक्टर्स के द्वारा आपको एक अनुमानित तारीख दी जाती है डिलीवरी के लिए और जैसे जैसे वो तारीख नज़दीक आती है महिलाओं को अपने लेबर पेन की आशा और भी ज़्यादा होने लगती है। लेकिन जब डॉक्टर्स के द्वारा दी गई डेट निकल जाए उसके बाद भी आपको लेबर पेन ना आए तो ये परेशानी का कारण बन सकता है। डॉक्टर्स आपको कुछ इंजेक्शन या दवाइयाँ देकर लेबर पेन लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारे घर के बड़े बुजुर्ग आज भी कुछ घरेलू तरीके से लेबर पेन लाने की कोशिश करते हैं, घरेलू तरीके आजमाते हैं। अगर वो काम ना करे तब वो डॉक्टर के पास जाते हैं। तो आज के इस video में हम उन्हीं नुस्खों के बारे में बात करेंगे जिससे आपका लेबर पेन जल्दी से जल्दी आ सके। दोस्तों, लेबर पेन किसी भी प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपकी normal delivery संभव हो पाएगी। डॉक्टर्स के द्वारा कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं। अब हम जानेंगे घरेलू उपाय। पहला है कच्चा पपीता और अनानास का Sevan. दोस्तों, प्रेगनेंसी में आपको कच्चा पपीता खाने से मना किया जाता है या फिर अनानास का फल खाने से मना किया जाता है। लेकिन यदि आप प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में इन दोनों फलों का Sevan करती हैं तो जल्दी से जल्दी आपका लेबर पेन आता है, आपके बॉडी में कॉन्ट्रैक्शंस स्टार्ट हो जाते हैं। ये आपके यूट्रस को सॉफ्ट बनाते हैं जिससे आपका जल्दी से जल्दी लेबर पेन शुरू होता है। अगला है केले का Sevan. दोस्तों, आपकी बॉडी में पोटेशियम की कमी होने के कारण भी आप में लेबर पेन नहीं आता है, कभी-कभी ये देखा गया है। लेकिन फ्रेंड्स, पोटेशियम केले में बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। इस कारण से अपनी प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में अगर आप केले का Sevan करती हैं तो आपकी बॉडी में पोटेशियम की कमी दूर हो जाती है, जिससे लेबर पेन जल्दी आता है। अगला है प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में तुलसी के पत्ते को चबाना। दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में आप तुलसी के पत्ते को चबाती हैं तो ये यूट्रस में ब्लड फ्लो को बढ़ाती है। इससे यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन शुरू होते हैं और आपका लेबर पेन जल्दी आता है। अगला है प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में आपका वॉक करना या फिर सीढ़ियाँ चढ़ना। प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में आपको वॉकिंग ज़्यादा कर देनी चाहिए और तेज कदमों से आपको चलना चाहिए। इसके अलावा सीढ़ियाँ भी आप चढ़ सकती हैं, उतर सकती हैं, ये थोड़ा झुक कर करें।
दोस्तों, जब आप सीढ़ियाँ चढ़ती हैं तो थोड़ा आगे की ओर झुककर सीढ़ियाँ चढ़ती हैं तो इससे आपके पेल्विक मसल्स में दबाव पड़ता है और बेबी नीचे की ओर आता है। इसके कारण आपका लेबर पेन शुरू हो सकता है। अगला है रिलेशन बनाना। दोस्तों, अगर आप प्रेगनेंसी के नाइन मंथ में अपने पार्टनर के साथ रिलेशन बनाती हैं तो इससे आपके यूट्रस का मुंह खुलता है, लेकिन इससे इन्फेक्शन का भी खतरा बढ़ जाता है। दोस्तों, डॉक्टर्स की एडवाइस पर आप ये कर सकती हैं। अगला है स्पाइसी फूड। दोस्तों, प्रेगनेंसी के लास्ट मंथ में आप स्पाइसी फूड का भी Sevan कर सकती हैं, इससे आपके यूट्रस का मुंह खुलता है। दोस्तों, पूरी प्रेगनेंसी आपको गर्म तासीर की चीज़ों को खाने से मना किया जाता है, ज़्यादा स्पाइसी खाने से मना किया जाता है, लेकिन प्रेगनेंसी के लास्ट मंथ में आप इसका Sevan कर सकती हैं। दोस्तों, इन उपायों की मदद से आप अपना लेबर पेन घरेलू तरीके से ला सकती हैं, जिससे बिना डॉक्टर के पास जाए आपका लेबर पेन आ सकता है और घर पर ही आप लेबर पेन ला सकती हैं। अगला है तिल के लड्डू या फिर अजवाइन के लड्डू। दोस्तों, ये दोनों ही तासीर में गर्म होते हैं, जो आपके bachchedani ka Muh खोलने में बहुत ज़्यादा सक्षम है। इन सारी चीज़ों से यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस बढ़ जाते हैं, जिनके कारण आपको लेबर पेन जल्दी आ जाता है। उम्मीद है video में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, यूज़फुल लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही प्रेगनेंसी, डिलीवरी, बेबी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल Deepa soni dot com को ज़रूर सब्सक्राइब करें।